हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। Find the value of question है हमारे पास। Find the value of sine 45 cos 45 cos 30 upon sine sine 60 cos 30 tan 45। सब मल्टीप्लिकेशन में है तो देखिए यहाँ पे आपका साइन जो टेबल होती है ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल वो यूज़ किया हमने। साइन 45 की वैल्यू वन बाई टू होती है एंड साइन कोस 45 की वैल्यू यहाँ पे one by two and cos 60 की वैल्यू वन बाई टू होती है एंड साइन 60 की वैल्यू आपके under root three by two होती है, कोस 30 की वैल्यू आपके under root three by two होती है और टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू आपकी वन होती है। सभी वैल्यू को यहाँ पे पुट कर देंगे हम। देखें यहाँ पे जो आपका कैंसिल हो रहा है उसको कैंसिल कर देंगे। यहाँ पे one upon under root two into one upon under root two आपका वन बाई टू हो जाएगा, one by two into one by two आपका वन बाई फोर हो जाएगा एंड इसी तरह यहाँ पे under root three into under root three आपका थ्री हो जाएगा, टू इंटू टू आपका फोर हो जाएगा। तो थ्री बाई फोर, फोर से यहाँ पे फोर आपका कैंसिल आउट हो जाएगा तो यहाँ पे आपका आंसर बचेगा वन बाई थ्री। तो ये इक्वल हो जाएगा आपका वन बाई थ्री के। आशा करता हूँ दोस्तों ये आपका डाउट यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। धन्यवाद।